हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल में। तो दोस्तों, आज का जो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने किसी भी नेटवर्क पे, कि आपके मोबाइल में jio सिम है या फिर airtel है या वीवो, कोई भी आप सिम यूज करते हैं, कोई भी नेटवर्क आप यूज करते हैं, तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फोन की जो इंटरनेट है उसकी स्पीड को कैसे बढ़ाएंगे। हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल ही हंड्रेड परसेंट वर्क करता है। मैं आपको यहाँ पे पूरी ट्रिक बताऊंगा। आपने तीन स्टेप फॉलो करने हैं। ये हिडन फीचर्स हैं आपके फोन के, सेटिंग्स हैं। इसके लिए आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करनी होगी, तो प्लीज इस वीडियो को देखते रहिए। और दोस्तों, ये सेटिंग कौन कौन सी है और कहाँ पे आपको मिलेंगी, पूरा आपको मैं यहाँ पे डिटेल में बताऊंगा, तो प्लीज वीडियो को स्किप मत करना। तो दोस्तों, जैसे कि आप अगर इंटरनेट यूज करते हैं तो आपकी क्या होता है, आपकी कई बार क्या होता है, आपकी ब्राउजिंग स्पीड जो है सही चलती है, लेकिन डाउनलोडिंग स्पीड जो है वो कम रहती है। लेकिन मैं आपको यहाँ पे ब्राउजिंग और डाउनलोडिंग दोनों स्पीड को बढ़ा के बताऊंगा यहाँ पे। तो कैसे करना कैसे नहीं, वीडियो देखते रहिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला जो हमारा स्टेप रहेगा वो कौन सा रहेगा, जैसे कि आपके फोन में क्रोम ब्राउजर रहता है, वो मतलब कि हर एक एंड्रॉइड डिवाइस में क्रोम ब्राउजर क्रोम ब्राउजर जो है वो इनबिल्ट रहता है। आपने सबसे पहले अपना क्रोम ब्राउजर जो है ओपन करना है, ठीक है। यहाँ से क्रोम ब्राउजर ओपन कर लिया, तो ये पहली सेटिंग यहाँ पे मिलेगी आपको क्रोम ब्राउजर पे। तो आपने यहाँ पे थ्री वाले डॉट पे यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है, यहाँ पे। फिर उसके बाद आपने सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपने नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है यहाँ पे। फिर आपने जाना है यहाँ पे साइट सेटिंग। तो दोस्तों, साइट सेटिंग पे जाना है यहाँ पे। साइट सेटिंग पे जाने के बाद, ठीक है, आपने नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है। फिर आपने एक बहुत बड़ा ऑप्शन है, वो है बैकग्राउंड सिंक्रोनाइजेशन, इसको आपने ओपन करना है और यहाँ से इसे बंद कर देना है। हाँ दोस्तों, इसे बंद कर देना है, क्यों करना है वो भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। इसको बंद करने से क्या होगा। फिर उसके बाद आपने स्टोरेज वाले ऑप्शन पे जाना है यहाँ पे, ठीक है। स्टोरेज वाले ऑप्शन पे जाने के बाद जो है आपका यहाँ पे जो भी आपने यहाँ पे सर्च किया है, कुछ भी किया है, आपने इन सभी को यहाँ पे क्लियर साइट स्टोरेज कर देना है, ठीक है। यहाँ से कर दिया, फिर आपने बैक आना है। अब मैं आपको बताऊंगा कि बैकग्राउंड सिंक्रोनाइजेशन को हमने बंद क्यों किया। तो दोस्तों, ये बहुत ही जरूरी है। अगर आप इसे बंद नहीं करेंगे तो आपके बैकग्राउंड में जो है, मतलब कि आप इंटरनेट यूज कर रहे होंगे या डाउनलोडिंग कर रहे होंगे, फिर भी आपके बैकग्राउंड में जो है सिंक्रोनाइजेशन चलती रहेगी। आपके जो एप्लीकेशन है उसकी अपडेट को लेके या फिर कोई इन्फॉर्मेशन, कोई न्यूज, कोई एड, उनको लेके जो है सिंक्रोनाइजेशन बैकग्राउंड में चलती रहती है। इससे क्या होता है, आपके इंटरनेट की स्पीड में बहुत ज्यादा फर्क पड़ जाता है। तो ये आप समझ गए होंगे। तो ये पहली सेटिंग जो है ये मैंने कर दी। उसके बाद उसके बाद आप अपने जो है अपने सर्वर सेटिंग पे जाना है, अपने सेटिंग पे जाके तो आपने सेटिंग पे जाना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपने जाना है कनेक्शन पे।
कनेक्शन के जाने के बाद आपने जाना है मोबाइल नेटवर्क पे, तो ध्यान से देखिए। फिर आपने एक्सेस पॉइंट नेम, तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है। फिर आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। फिर आपका यहाँ पे अगर कोई भी सिम होगी या फिर jio की होगी, airtel four G, jio four G, जो भी यहाँ पे आपका जो ये नेम रहेगा आपने चेंज नहीं करना है। यहाँ पे आपने कुछ नहीं करना, आप सिंपली एक चीज करनी है, वो कौन सी करनी है मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। यहाँ पे आपने एक ऑप्शन फाइंड आउट करना है, वो है सर्वर का। तो सर्वर का यहाँ पे आप बाय डिफॉल्ट यहाँ पे नॉट सेट रहता है। तो यहाँ पे आपने एक चीज टाइप करनी है, वो है डब्ल्यू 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 डॉट, आपके पास कोई भी सिम होगी ये वर्क करेगा, गूगल, गूगल डॉट कॉम, ठीक है। फिर आपने इसे ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपने यहाँ पे जाना है थ्री डॉट पे, फिर से सेव कर देना है, ठीक है। सेव करने के बाद आपने बैक आ जाना है। उसके बाद आप, आपने अपना फोन रीस्टार्ट कर लेना है एक बार। तो मैं भी रीस्टार्ट नहीं करूंगा, मैं, मैं बताने के लिए आपको बता रहा हूँ। इस सेटिंग को ऑन करने के बाद आपने फोन रिस्टार्ट, रीस्टार्ट कर लेना है। फिर उसके बाद जो मैं, मेरी जो थर्ड सेटिंग है, लास्ट सेटिंग, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है, तो प्लीज इसे ध्यान से देखना। उसके लिए फिर से आपको अपनी सेटिंग पे जाना होगा। फिर आपने यहाँ पे जाना है सेटिंग पे, यहाँ पे आपने सर्च करना है डाटा सेवर, ठीक है, डाटा सेवर। तो डाटा सेवर आपने सर्च करना है, इसे ओपन करना है यहाँ से। फिर यहाँ पे आपको यहाँ पे डाटा सेवर यहाँ पे ऑफ रहता है, तो देख सकते हो यहाँ पे इसे आपने यहाँ से इसे ऑन कर देना है। ध्यान से देखिए, इसे आपने यहाँ से ऑन कर देना है। उसके बाद आपने अपना डिवाइस फिर से रिस्टार्ट करना है। फिर उसके बाद अगर आप इंटरनेट यूज करेंगे तो आपका इंटरनेट बिल्कुल ही गोली की तरह चलेगा, इतना फास्ट चलेगा कि आप बिल्कुल ही हैरान रह जाएंगे। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कीजिए। सो बाय बाय, जय हिंद।